हेलो एवरीवन तो आ चुका हूँ मैं एक नई वीडियो लेकर जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा नॉलेजेबल होने वाली है। हाँ जी, आज होने वाली है बोटॉक्स की वीडियो जो कि काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग में है। बोटॉक्स क्या है, बोटॉक्स क्यों करते हैं, बोटॉक्स किस लिए करते हैं, सारा जो डिटेल है आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ पूरी डिटेल में। तो चलिए देखते हैं क्या है बोटॉक्स, कैसे करते हैं, क्या रहता है उसका रिजल्ट। तो हम करेंगे step by step सारा प्रोसेस। तो आप हेयर देख लीजिए, जैसे कि हेयर काफ़ी ज़्यादा ड्राई हेयर है, केमिकल हुआ है हेयर पे और हेयर जो है काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो चुके हैं, तो इलास्टिसिटी भी नहीं है इनके हेयर में। तो हम करने वाले के नाइन का बोटॉक्स जो कि ब्राज़ीलियन कंपनी का है और बेस्ट बोटॉक्स है। अगर मैं गाइड करूँगा तो मैं सबको यही सजेस्ट करता हूँ, ये वाला बोटॉक्स जो कि बेस्ट है। तो सबसे पहले हमें करना है शैम्पू। शैम्पू अच्छे से करना है। देखिए कोई भी ट्रीटमेंट हो, शैम्पू जो है हमारा अच्छे से होना चाहिए, क्योंकि जितना भी डस्ट है हेयर में पूरा क्लीन होना चाहिए। क्योंकि अगर डस्ट आपने क्लीन नहीं किया तो आगे का प्रोसेस जो है वो अच्छी तरह नहीं हो पाएगा। तो आपको सबसे पहले अच्छे से शैम्पू करना है। प्यूरीफाइंग का शैम्पू यूज़ कीजिए, जिसके वजह से हमारे हेयर के सारे क्यूटिकल्स ओपन हो जाएंगे। अगर हेयर के क्यूटिकल्स अगर अच्छे से नहीं ओपन हुए तो हमारा जो एप्लीकेशन है, हमारा हमारा जो प्रोटीन का ट्रीटमेंट है वो अच्छे तरीके से लास्टिंग नहीं रहता और जल्दी से निकल जाता है। तो हमें करना है properly hair wash. Hair wash purifying के शैम्पू से कीजिए। प्यूरीफाइंग के शैम्पू जो रहेगा हमारे हेयर को क्लीन भी करेगा और हेयर के सारे क्यूटिकल्स ओपन करेगा। तो हमेशा ध्यान रखिए, जब भी आप कोई प्रोटीन का ट्रीटमेंट करते हो तो आपको प्यूरीफाइंग का ही शैम्पू लेना है, क्योंकि प्यूरीफाइंग का शैम्पू अच्छा रिजल्ट भी देता है और अच्छे से हेयर के क्यूटिकल्स ओपन भी कर लेता है। तो चलिए हेयर वॉश होने के बाद हम करेंगे ड्राई। ड्राई आपको हंड्रेड परसेंट करना है। बहुत सारे लोग जो है वो वेट हेयर पे एप्लीकेशन करते हैं, पर देखिए कंपनी तो बोलती है आप वेट हेयर पे एप्लीकेशन करो, पर ये जो प्रोसेस है वो गलत है। क्योंकि अगर आप वेट हेयर पे एप्लीकेशन करते हो तो क्रीम का जो रिजल्ट है वो माइल्ड हो जाता है, क्रीम का जो स्ट्रॉन्गनेस है वो माइल्ड हो जाती है और रिजल्ट अच्छा नहीं आता। तो हमें ड्राई हेयर पे अगर आप एप्लीकेशन करोगे तो बेस्ट रहेगा, क्योंकि उसका रिजल्ट भी अच्छा रहेगा और उसकी शाइन भी अच्छी रहेगी। तो चलिए आपको हंड्रेड परसेंट ड्राई होने के बाद सेक्शन निकालना है, जैसे कि मैंने निकाला है, देख सकते हो आप फोर सेक्शन जो कि बेसिक सेक्शन होते हैं तो वो अच्छे से निकालिए। देख सकते हो मैंने निकाला है, वैसे ही आपको निकालना है। चार सेक्शन में हेयर को डिवाइड करके आपको आगे का प्रोसेस करना है। तो एप्लीकेशन से पहले हम पहनेंगे हैंड ग्लव्स। देखिए हैंड ग्लव्स जो है काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि आप कोई भी केमिकल का प्रोसेस करते हो तो हैंड ग्लव्स पहनना आपको ज़रूरी होता है, क्योंकि जो भी प्रोडक्ट है हमारे नेल्स में जा सकता है, नेल्स में जाने के बाद वो हमारे लिए हार्मफुल हो सकता है। तो देखिए मैंने ग्लव्स पहना है और मैंने निकाला है प्रोडक्ट। आप देख सकते हो प्रोडक्ट जो है वो थोड़े से नीले कलर का है, क्योंकि बोटॉक्स जो है सारे बोटॉक्स ऐसे ही कलर के आते हैं। तो ध्यान रखिए, आप एप्लीकेशन करते समय छोटे छोटे सेक्शन लीजिए, जैसे मैंने लिए है, देख सकते हो आप। तो ऐसे ही आपको सेक्शन लेना है, छोटे छोटे सेक्शन से आपको एप्लीकेशन करना है। और हाँ, एप्लीकेशन करते समय आपको रूट से एक इंच का गैप रखना है, क्योंकि अगर रूट पे लग जाता है तो हेयर फॉल होने के चांसेस, ईचिंग होने के चांसेस होते हैं। आपको हमने किए हुए सर्विस का अपडेट चाहिए तो आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, देख सकते हो मेरा पेज है इंस्टाग्राम पे, वहाँ पर मुझे आप फॉलो कीजिए, आपको वहाँ पर सारे अपडेट्स मिलेंगे जो कि हमने क्लाइंट को सर्विसेज किए उसके ऊपर।
तो चलिए हमें एप्लीकेशन करना है अच्छे से अच्छे से एप्लीकेशन होने के बाद ही जो हमारा रिज़ल्ट होने वाला है वो सही होने वाला है। तो देखिए मैंने जैसे छोटे सेक्शन से एप्लीकेशन कर रहा हूँ वैसे ही आपको करना है। और हाँ हमारा पेज गूगल पे भी है क्योंकि किसी किसी को आ, हमारे salon का एड्रेस चाहिए होता है तो आप गूगल पे भी जाकर हमारा salon का नाम सर्च करके आप हमारा एड्रेस ले सकते हो। वहाँ पर भी सारी इन्फॉर्मेशन मैंने फिलअप की है। तो आपको डालना है Transformation Family Salon और आपको फ़र्स्ट ही पेज पे आ जाएगा हमारा salon, वहाँ पर मेरा नंबर है और आपको वहाँ पर रिव्यू भी चेक कर सकते हो हमारे कि काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। तो चलिए हमारा एप्लीकेशन होने को आ चुका है, ऑलमोस्ट तीन सेक्शन जो है हमारे हो चुके हैं। तो हमें एक लास्ट सेक्शन करना है। लास्ट सेक्शन होने के बाद हमें क्रीम को 45 मिनट्स तक हेयर पे रखना है, क्योंकि जो हमारा प्रोडक्ट है वो अच्छे से पेनिट्रेट हो जाए हेयर में और आपको अच्छा खासा रिजल्ट दे दे। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि मैं इस चैनल के ऊपर बहुत सारे नॉलेजेबल वीडियो लाने वाला हूँ जो कि salon के रिलेटेड होंगे। अगर हाँ, आपको वीडियो अगर पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करना और उनके साथ शेयर ज़रूर करना जिनको बोटॉक्स में कंफ्यूजन होता है। तो चलिए हमारा एप्लीकेशन जो है ऑलमोस्ट हो चुका है, हमारा लास्ट सेक्शन बाकी है। आपको भी सेम एप्लीकेशन करना है जैसे मैं कर रहा हूँ। देखिए टैप टैप करना है आपको, रूट से एक इंचस से दूर रखना है प्रोडक्ट को और अच्छे से मल्सीफाई करना है। अच्छे से मल्सीफाई होने के बाद ही हमारे सारे हेयर्स को जो है प्रोडक्ट लगने वाला है। तो ध्यान रखिए आप जब भी एप्लीकेशन करते हो अच्छे से करना, क्योंकि सारा रिजल्ट जो है वो उसके ऊपर ही डिपेंड है। अगर कहीं पे हेयर रह जाते हैं तो आपके हेयर का जो रिजल्ट है वो अच्छा नहीं आएगा और आपका हेयर उतना अच्छा नहीं दिखेगा, आपके हेयर वहाँ पर रिपेयर नहीं हो पाएंगे। तो आपको एप्लीकेशन जो है वो अच्छे से करना है, थोड़ा सा टाइम लगे तो भी चलेगा, पर एप्लीकेशन सारे हेयर को लगना चाहिए और अच्छे से मल्सीफाई कीजिए हेयर को, कहीं पे हेयर नहीं रहने चाहिए, उसका ध्यान रखिए। तो चलिए हमारा एप्लीकेशन जो है वो हो चुका है ऑलमोस्ट। तो हम करेंगे अभी आगे का प्रोसेस। आगे का प्रोसेस भी इतना टेक्निकल नहीं है, आपको सिंपल सा प्रोसेस है बोटॉक्स, जो कि आप भी कर सकते हो, एकदम सिंपल प्रोसेस है, ईजी तरीका है, कुछ टेक्निकल ऐसी बात नहीं है जो आप नहीं कर सकते। तो चलिए हमारा जो एप्लीकेशन हो चुका है, हमने लगाया शावर कैप। शावर कैप इसलिए लगाते हैं क्योंकि क्योंकि प्रोडक्ट की जो भी हीट है वो बाहर ना जाए, हेयर पे ही लगे, तो इसलिए शावर कैप लगाते हैं। तो आपको रखना है 45 मिनट्स। तो चलिए हमारे 45 मिनट्स हो चुके हैं। 45 मिनट्स होने के बाद आपको करना है अच्छे से ब्लो ड्राई, क्योंकि हमारा ब्लो ड्राई ही हमारा प्रोडक्ट जो भी लगाया वो हमारे हेयर के अंदर डीप पेनिट्रेट करे और अच्छे से लॉक करे। तो आपको ध्यान रखना, आपको ब्लो ड्राई अच्छे से करना है। यहाँ पर छोटे छोटे सेक्शन से ब्लो ड्राई करना है और प्रोडक्ट जो है वो अच्छे से हेयर में के अंदर डिपॉजिट करना है। तो देख सकते हो पहले आपको ड्राई करना है हेयर को विदाउट सेक्शन निकाले हुए। मैं देख सकते हो मैंने ड्राई कर रहा हूँ, मैं वैसे ही करना है आपको। तो बहुत से लोगों को पता नहीं होता है कि ब्लो ड्राई क्यों किया जाता है कोई भी ट्रीटमेंट पे। तो देखिए ब्लो ड्राई जो है उसका एक ही रीज़न है, जो कि हमारा प्रोडक्ट है वो अच्छे तरीके से हेयर में डिपॉजिट हो जाए और हमें अच्छे तरीके से एक लुक दे जाए। तो यही एक रीज़न होता है कि ब्लो ड्राई अच्छे से क्यों किया जाता है आ, सारे ट्रीटमेंट्स में।
तो देख सकते हो आपको अच्छे से ब्लो ड्राई करना है। ब्लो ड्राई करने के बाद ही आपको आयन यूज़ करना है, क्योंकि अगर आप डायरेक्टली आयन यूज़ करोगे तो हमारा प्रोडक्ट जो है वो अच्छे तरीके से लॉक नहीं हो पाएगा हेयर में और लास्टिंग भी नहीं रहेगा। तो आपको पहले ब्लो ड्राई करना है। हेयर थोड़े से ड्राई होने के बाद आपको निकालने हैं चार सेक्शन जो कि बेसिक सेक्शन होते हैं हमारे। तो देख सकते हो अभी आपको करना है छोटे सेक्शन से ब्लो ड्राई। तो छोटे सेक्शन से ब्लो ड्राई भी आप प्रॉपर कीजिए, हीट फुल रख सकते हो और एयर की स्पीड जो रहेगी वो भी फुल रहेगी। तो आपको यही छोटे छोटे बातों का ध्यान रखना है जो भी मैंने स्टार्टिंग में बताया। आ, सारे प्रोसेस जो है, सारे स्टेप जो है आपको फॉलो करने, कहीं पे भी स्किप नहीं करना है। तो आपको छोटे छोटे बातों का ध्यान रखना है, प्रोसेस सारा फॉलो कीजिए, छोटे स्टेप्स फॉलो कीजिए, कहीं भी स्किप मत कीजिए। तो चलिए देख सकते हो आप मैं ब्लो ड्राई कैसे कर रहा हूँ छोटे सेक्शन से। सेक्शन जो रहेंगे वो छोटे रहेंगे, क्योंकि अगर बड़े सेक्शन ले लिया आपने तो हमारा ब्लो ड्राई जो है वो सारे हेयर को नहीं लगेगा और बीच के हेयर जो है वो वैसे ही रह जाएंगे। तो देख सकते हो मैंने कितने छोटे सेक्शन लिए, उतने ही आपको लेना है। और देख सकते हो मैंने ब्लो ड्राई कैसे कर रहा हूँ। मैं पहले पैडल ब्रश डाल के, पैडल ब्रश के बाद रूट के पास में ब्लो ड्राई कर रहा हूँ। रूट के पास होने के बाद मैं लेंथ पे जा रहा हूँ। लेंथ पे भी आप देख सकते हो चार से पाँच बार मैं ब्लो ड्राई घुमा रहा हूँ अच्छी तरीके से। तो ऐसा ही करना है आपको, जल्दबाजी नहीं करना है। जल्दबाजी करोगे, बड़े सेक्शन लोगे तो रिजल्ट जो है हमारा अच्छा नहीं आएगा। तो देख सकते हो मैं कैसे कर रहा हूँ ब्लो ड्राई, ऐसे कीजिए सेम। अगर आपको ब्लो ड्राई के ऊपर वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट कीजिए, मैं ब्लो ड्राई के ऊपर भी वीडियो लाऊंगा और मैं बहुत सारे नॉलेजेबल वीडियो लाने वाला हूँ इसके आगे। मुझे सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और लाइक करना ना भूलिए अगर मेरे वीडियो आपको पसंद आते हैं। और हाँ, मेरे वीडियो थोड़े से लेंदी होते हैं क्योंकि मैं सारा डिटेल में वीडियो लाता हूँ, क्योंकि को, कोई भी पार्ट जो है मैं स्किप नहीं करता। तो यही एक रीज़न है जो कि मेरे वीडियो बड़े होते हैं, इसलिए मैं वीडियो को थोड़ा सा फास्ट कर रहा हूँ ताकि आप भी बोर ना हो जाए। तो चलिए हमें ब्लो ड्राई करना है छोटे सेक्शन से, अच्छे से देख सकते हो आप। आपको भी ऐसे ही करना है। पहले रूट की यहाँ पर करना है, रूट का यहाँ पर होने के बाद आपको लेंथ के ऊपर करना है, क्योंकि रूट पे भी आपको अच्छे से ब्लो ड्राई करना है। तो देख सकते हो मैं लेंथ पे कैसे कर रहा हूँ ब्लो ड्राई, तो आपको भी ऐसे ही करना है, पैडल ब्रश लगेगा आपको। और हाँ, मुझे कमेंट ज़रूर कीजिए आपको नेक्स्ट वीडियो कौन सी चाहिए, किस ट्रीटमेंट में आपको कन्फ्यूजन है, तो उसके ऊपर मैं वीडियो लाने की कोशिश करूँगा। और हाँ, पूरी डिटेल्स में रहेगी हमारी वीडियो, क्योंकि कहीं पे भी हम कोई भी पार्ट स्किप नहीं करेंगे। सारे स्टेप्स बताऊंगा मैं, छोटे छोटे स्टेप भी आपको मैं बताऊंगा, ताकि आपको भी प्रॉपरली समझ में आए कि क्या होता है प्रोसेस और कहीं पे भी आप कंफ्यूज नहीं रहे। तो बहुत से आ, लोग जो है उनको कन्फ्यूजन होता है कि बोटॉक्स किया जाए कि कैरेटिन किया जाए। तो देखिए, अगर आपके हेयर अगर ज़्यादा ड्राई और डैमेज हुए जो कि केमिकल से, तो आप बोटॉक्स में जा सकते हो, क्योंकि बोटॉक्स जो है काफ़ी अच्छा रिजल्ट देता है और बोटॉक्स जो है हमारे पोरस हेयर को भी रिपेयर कर देता है और केमिकली जितना भी डैमेज हुए हेयर उनको भी रिपेयर कर देता है। तो ध्यान रखिए, अगर आपके पास ज़्यादा डैमेज हुए हुए हेयर लेके क्लाइंट आता है तो आपको बोटॉक्स सजेस्ट करना है और बोटॉक्स में अच्छा खासा स्ट्रेट लुक भी आ जाता है। और हाँ, इसका रिजल्ट जो है आपको वो वॉश के ऊपर डिपेंड करेगा। जैसे कि आपको बोटॉक्स में जो है आपको 55 टू 60 वॉश मिलेंगे, तो उतने वॉश के बाद जो बोटॉक्स हमारा ट्रीटमेंट है वो हेयर से निकल जाएगा।
तो चलिए हमारा ब्लो ड्राई हो चुका है। हम ब्लो ड्राई होने के बाद हम करेंगे सेक्शन, चार सेक्शन जो कि हमारे बेसिक सेक्शन होते हैं वो निकालने हैं आपको। वो निकालने के बाद आपको आयन करना है हेयर को, वो भी छोटे सेक्शन से। देख सकते हो मैंने छोटे पतले सेक्शन लिए है और मैं यूज़ कर रहा हूँ आयन। आयन का टेम्परेचर जो रहेगा वो आपके हेयर के ऊपर डिपेंड करेगा। जैसे कि अगर हेल्दी हेयर है जिनके तो आप टेम्परेचर फुल रख सकते हो, अदरवाइज़ अगर जिनके हेयर पतले हैं, तीन है, तो आप टेम्परेचर जो रहेगा वो टू हंड्रेड टू ट्वेंटी के आसपास रख सकते हो। तो देख सकते हो मैं आयन कैसे कर रहा हूँ, वैसे ही करना है आपको। पहले रूट के यहाँ पर आपको एक पाँच से छः स्ट्रोक्स करने हैं, उसके बाद आपको लेंथ के ऊपर करना है। तो ऐसे ही करना है आपको, सेम प्रोसेस, कोई एक्स्ट्रा नहीं करना है आपको। और आयनिंग जो रहेगा वो आप अच्छे खासे कोई कंपनी का यूज़ कीजिए। तो अगर कोई लोकल आप आयनिंग यूज़ कर रहे हो तो उसका रिजल्ट जो रहेगा, उसके क्यूटिकल्स बंद करने की जो पावर होगी वो उतनी नहीं रहेगी जितनी बाकी सारे आयनिंग में होती है। तो देख सकते हो मैं जैसे ही आयन कर रहा हूँ हेयर को कितनी सारी शाइन आ रही है। तो आयनिंग करने का रीज़न जो होता है वो हमारे हेयर के जो क्यूटिकल्स थे तो उनको बंद करने का काम करता है आयनिंग। देखिए हमने सबसे पहले प्यूरीफाइंग का शैम्पू किया ताकि हमारे हेयर के जो क्यूटिकल्स है वो सारे ओपन हो जाए। क्यूटिकल्स ओपन करने के बाद हमने एप्लीकेशन किया हमारे प्रोटीन का, जो भी हमने बोटॉक्स यूज़ किया। प्रोटीन का एप्लीकेशन करने के बाद उसको ब्लो ड्राई से हेयर के अंदर डिपॉजिट किया। उनको डिपॉजिट करने के बाद हम कर रहे हैं आयनिंग। आयनिंग हमारे जो भी क्यूटिकल्स ओपन किए थे हमने शैम्पू से, उनको बंद करने के लिए हम आयनिंग यूज़ करेंगे। तो आयनिंग होने के बाद हमें करना है हेयर वॉश। देखिए कैरेटीन, सिस्टीन, बाकी जो ट्रीटमेंट्स है उनके जो हेयर वॉश होते हैं वो नेक्स्ट डे होते हैं, पर जो बोटॉक्स ट्रीटमेंट है वो सेम डे वॉश होता है। जिस दिन आप ट्रीटमेंट करते हो उसी दिन आपको वॉश करना होता है। अगर आपको आयनिंग प्रॉपरली नहीं आता तो देख सकते हो मैं कैसे कर रहा हूँ, वैसे ही आपको आयन करना है। छोटे सेक्शन लेने के बाद आपको पहले रूट पे आयन करना है, रूट पे आयन होने के बाद आपको लेंथ पे आयन करना है। तो देख सकते हो मैं कैसे कर रहा हूँ, वैसे ही करना है आपको। और आयन का जो टेम्परेचर रहता है वो हेयर के ऊपर डिपेंड करता है, तो आ, उसके अकॉर्डिंग हम आयन का टेम्परेचर सेट करेंगे। तो अगर हेल्दी हेयर है तो आप आयन का जो टेम्परेचर रहेगा वो फुल रखिए, अगर पतले हेयर है तो आप थोड़ा सा टेम्परेचर कम पे रखिए या फिर मीडियम पे रख सकते हो। तो देख सकते हो हमारा आयन जो है वो कंप्लीट हो चुका है। हमें हम करने वाले हैं हेयर वॉश। हेयर वॉश करते समय याद रखिए, हेयर वॉश जो रहेगा पहले आपको पानी से सारा जो प्रोडक्ट था जो बाहर बचा हुआ था उसको क्लीन करना है अच्छे से। सिर्फ पानी से ही वॉश करना है, आपको शैम्पू नहीं यूज़ करना है। देखिए ध्यान रखिए, कोई कोई जो है वो शैम्पू यूज़ करता है यहाँ पर, पर शैम्पू यूज़ करने के बाद जो हमने ट्रीटमेंट किया था वो निकल जाता है जल्दी। तो आपको शैम्पू नहीं करना, आपको कोई भी मास्क या फिर कोई भी स्पा वगैरह हेयर पे लगाकर एक दो मिनट के लिए छोड़ना है अच्छे से। अच्छे से स्पा लगाइए सारे हेयर को, तो जो बचे कुचे जो क्यूटिकल्स है वो स्पा की क्रीम से या फिर मास्क के क्रीम से वो बंद हो जाएंगे। तो देख सकते हो मैंने जो है अच्छे से पहले पानी से वॉश किया। पानी से वॉश करने के बाद मैंने स्पा लिया। स्पा मैंने पूरे हेयर पे लगाया अच्छे से, कहीं पे भी मैं हेयर नहीं छोड़ूंगा, सारे हेयर को मैंने स्पा लगा दिया। स्पा लगाने के बाद आपको वॉश करना है पानी से अच्छे से, जितना भी स्पा हमने लगाया था पूरा रिमूव करना है। तो देख ही लिया होगा आपने कितना सिंपल प्रोसेस है, काफ़ी इजी प्रोसेस है, कोई भी कर सकता है, आप भी कर सकते हो। खाली जो स्टेप्स है वो प्रॉपर फॉलो कीजिए।
जैसे भी मैंने स्टार्टिंग से लेके अब तक बताया आपको, सारे वो फॉलो करने कोई इतना मुश्किल काम नहीं है। तो देखिए मैंने वॉश होने के बाद थोड़ा सा टॉवल ड्राई किया। टॉवल ड्राई करने के बाद मैंने सीरम लिया। सीरम भी प्रॉपर लगाइए, हेयर के दो सेक्शन करके आप लगा सकते हो सीरम। सीरम लगाने के बाद आपको करना है ब्लो ड्राई। ब्लो ड्राई भी ड्राई कीजिए, पूरा हंड्रेड परसेंट ड्राई कीजिए पहले हेयर को सारे। और हाँ, हमेशा याद रखिए, मैंने पहले भी बताया कि ब्लो ड्राई जो रहेगा आप ऊपर से नीचे तक कीजिए, अब नीचे से ब्लो ड्राई मत मारना। देख सकते हो मैं कैसे कर रहा हूँ, जो भी मेरा ब्लो ड्राई का जो नोज़ल है वो ऊपर से नीचे तक जा रहा है, तो ऐसे ही करना है आपको। अगर आपने नीचे से ब्लो ड्राई मारा तो हेयर जो है वो फ्रिजी हो सकते। तो देख सकते हो मैं कैसे कर रहा हूँ, आपको भी वैसे ही करना है। अगर वीडियो में कहीं पे भी आपको कन्फ्यूजन लग रही है तो आप वापस एक बार वीडियो देख लीजिए, क्योंकि सिंपल प्रोसेस है, इतना भी टेक्निकल कोई आ, काम है नहीं, तो आपको भी आ जाएगा। मैंने जितना भी आसान तरीके से सीखा सकता था उतना आसान तरीके से मैंने ट्राई किया। तो देख सकते हो आपको ब्लो ड्राई होने के बाद, हेयर थोड़े से ड्राई होने के बाद आपको ना सेक्शन निकालने, सेक्शन भी जो बेसिक सेक्शन हमारे चार सेक्शन होते हैं वो आपको निकालने, देख सकते हो। तो वो निकालने के बाद आपको छोटे-छोटे सेक्शन से आपको ब्लो ड्राई करना है। तो हमारा जो प्रोसेस है ऑलमोस्ट हो चुका है, अभी सिर्फ ब्लो ड्राई बाकी है। आई होप कि आपको समझ में आया होगा सारा प्रोसेस। तो यही है कि बोटॉक्स, देखिए ट्रीटमेंट जो भी है वो प्रोसेस जो है वो सारा सेम है, खाली इनके इंग्रेडिएंट्स है वो अलग-अलग होते हैं, बोटॉक्स और कैराटीन जैसे कि सिस्टीन बोल सकते हो आप। तो इनके इंग्रेडिएंट्स अलग है बट प्रोसेस जो है सेम है। खाली बोटॉक्स में जो है सेम डे वॉश होता है और बोटॉक्स में जो है वो कोलेजन कॉम्प्लेक्स होता है जो कि हमारे पोरस हेयर को रिपेयर करता है और उसके साथ साथ केमिकली डैमेज हेयर को भी रिपेयर कर देता है। तो देख सकते हो मैं ब्लो ड्राई कैसे कर रहा हूँ, एक चार सेक्शन में डिवाइड करके हेयर को छोटे सेक्शन लेके उनको मैं ब्लो ड्राई कर रहा हूँ। तो आप पैडल ब्रश भी यूज़ कर सकते हो, अदरवाइज़ कोई रोल का भी आप यूज़ कर सकते हो। जो भी ब्रश आपको कंफर्टेबल है उससे आप कीजिए। बस हेयर को अच्छे से रूट के पास और आपको लेंथ के यहाँ पर आपको ब्लो ड्राई करना है अच्छे से। तो देख सकते हो रिजल्ट कितना प्यारा आ चुका है हमारे हेयर पे। हेयर जो है ड्राइनेस जितना भी था हेयर में सारा निकल चुका है और शाइन भी है काफ़ी ज़्यादा आ चुकी है। तो ये सारे बेनिफिट्स है बोटॉक्स के, ऐसे कुछ ट्रांसफॉर्म कर देता है हमारे हेयर को बोटॉक्स। और हाँ, मुझे ज़रूर कमेंट करना कि आपको नेक्स्ट वीडियो जो है वो कौन से ट्रीटमेंट पे चाहिए, तो मैं आपको वो उसके ऊपर मैं वीडियो जितना हो सके उतना सिंपल में लाने का कोशिश करूँगा। तो चलिए हमारा जो ट्रीटमेंट है वो ऑलमोस्ट हो चुका है। तो देख सकते हो आप हेयर, हमारा ये फाइनल रिजल्ट है। कैसा लगा रिजल्ट आपको ये भी मुझे कमेंट में बताना। तो चलिए आज के लिए इतना ही और thank you so much for watching. I hope कि आपको वीडियो समझ में आया होगा।